दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप हमारे सामने देख रहे हैं vivo की तरफ से आने वाले इस Y73 के इस बॉक्स को, जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है और एक रेंज में रहकर आपको ठीक-ठाक फीचर्स के साथ बेहतरीन लुक भी देता है। तो क्या खास होने वाला है इस बॉक्स के अंदर, सब कुछ जानेंगे इस, इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। ये फ़ोन मेरे को मिला है डी के जी मोबाइल्स की तरफ से, तो अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो उनके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। और हाँ दोस्तों, हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलेगा और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा, ताकि इसी तरीके की वीडियोस मैं आपको वहां पर भी दिखाता रहूं। तो दोस्तों यहाँ पर आप हमारे सामने देख रहे हैं vivo की तरफ से आने वाला Y73 का ये बॉक्स। और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं यहाँ पर vivo की पैकिंग की, तो एकदम ट्रेडिशनल पैकिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर vivo की वेरिएंट यहाँ पर आपका सामने की तरफ लिखा हुआ है आठ एक सौ अट्ठाईस का रहता है। और बैक पर आपको कुछ बहुत सी बेसिक सी डिटेल दे रखी है, जैसे कि यहाँ पर आपको 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है, 7.38 मिलीमीटर की जो है यहाँ पर आपको अल्ट्रा स्लिम एजी ग्लास देखने को मिल जाएगा, 64 मेगापिक्सल का आपका कैमरा दे रखा होता है और एट जी बी की यहाँ पर आपको रैम दे रखी होगी, जो कि थ्री जी बी extended RAM के साथ आती है। तो कुल मिलाकर काफ़ी बेहतरीन होने वाला है ये गेमिंग के लिए। तो फटाफट बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं क्या खास रहेगा इस बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये अलग से एक सेक्शन देखने को मिल जाता है और इस, इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर इस सेक्शन के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा ये एक छोटा सा केस कवर और ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क। तो दोस्तों यहाँ पर केस कवर की अगर हम बात करते हैं तो एक एवरेज क्वालिटी कवर दे रखा होता है, समय के साथ साथ पीला पड़ जाएगा, लेकिन बॉक्स के अंदर फ्री में मिलता है, तो कहीं ना कहीं जो है ये काबिल तारीफ होगा। इसके बाद अगर हम देखते हैं यहाँ पर आपको एक छोटी सी सिम इजेक्टर पिन देखने को मिल जाती है और ये बेसिक सा जो है पेपर वर्क होता है, जिसका कोई खास काम होता नहीं है। तो फ़ोन को निकाल कर साइड में रखेंगे, क्योंकि पहले बात करनी है यहाँ पर जो है एक बार इस फ़ोन की एसेसरीज़ के बारे में। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी होंगी। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो चार्जर यहाँ पर आपको काफ़ी बेहतरीन सा देखने को मिल जाता है, जो कि vivo की फ्लैश चार्ज 2.0 टेक्नोलॉजी के साथ आता है। और यहाँ पर अगर हम इसकी आउटपुट रेटिंग की बात करते हैं तो ये आपकी five volt two ampere, nine volt two ampere और eleven volt three, three ampere maximum की होती है। और मेड इन इंडिया का टैग भी यहाँ पर आपको जो है लगा हुआ देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल यहाँ पर ये ट्रेडिशनल चार्जर से काफ़ी हटकर रहता है vivo का ये चार्जर, और यहाँ पर ये 33 वाट का आपका फास्ट चार्जर हो जाता है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इस डेटा केबल की, जो कि आपकी रहती है टाइप सी बेस्ड, और इस चार्जिंग कॉर्ड की क्वालिटी की अगर हम बात करते हैं तो ओवरऑल काफ़ी बेहतरीन सी देखने को मिल जाती है। तो कमेंट करके बताइएगा कि भाई आप कितना ज़्यादा खुश रहते हैं यहाँ पर जो है इसकी चार्जिंग केबल से। और खुश करने वाली बात तो यहाँ आ जाती है यहाँ पर जो है इस vivo की इस एसेसरीज़ में, जो कि ये प्यारे से ईयरफोन्स रहते हैं। तो दोस्तों आजकल बॉक्सेस के अंदर ज़्यादातर ईयरफोन्स होते नहीं हैं और vivo आपको देता है ये प्यारे से ईयरफोन्स। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मैं इसकी करूँगा जो है दिल खोल कर तारीफ कि यहाँ पर ये काफ़ी बेहतर रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों सामान को साइड में करते हैं, फिर फ़ोन के बारे में डिटेल से बात करेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस फ़ोन को सेटअप करा लिया और सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर इस फ़ोन में क्या-क्या खास देखने को मिल जाता है, तो सबसे पहले अगर आप डिस्प्ले को देखेंगे तो यहाँ पर आपको AMOLED Display देखने को मिल जाती है। 6.44 इंचेस यहाँ पर इसका साइज़ होने वाला है और फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ ये डिस्प्ले आपको देखने को मिलती है, जिसकी पिक्सल डेंसिटी भी काफ़ी बेहतरीन रहेगी। यहाँ पर आपको 409 पिक्सल पर इंचेस की पिक्सल डेंसिटी देखने, देखने को मिल जाएगी। साथ ही स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें तो यहाँ पर बेजल्स लगभग ना के बराबर हैं और यहाँ पर स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपका 90.6% का होता है, तो काफ़ी बेहतरीन रहता है। यहाँ पर ऊपर की तरफ तो आपको बिल्कुल जो है एकदम पतला सा बॉर्डर देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी खूबसूरत सा लग रहा है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे ऊपर की तरफ आपको वाटर ड्रॉप नॉच दे रखी है, जहाँ पर आपको एक छोटा सा सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और ये सेल्फी कैमरा आपका 16 मेगापिक्सल का होता है। तो इसके बारे में अभी हम लोग आगे जाकर बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर फटाफट बात करते हैं एक बार इसके लुक के बारे में। तो ऊपर की तरफ आपको जो है काफ़ी लंबे से स्पीकर्स देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले में ही आपका इन डिस्प्ले जो है फिंगरप्रिंट स्कैनर रहता है। साइड की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है पावर बटन और वॉल्यूम कीज रहेंगी। और दूसरी तरफ बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है ये डेडिकेटेड सिम स्लॉट के ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ आपको एक छोटा सा माइक, माइक देखने को मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन के लिए। और नीचे की तरफ की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है ऑडियो जैक, एक छोटा सा माइक दे रखा होता है, टाइप सी पोर्ट दे रखा होता है और ये आपके स्पीकर्स रहते हैं। तो ओवरऑल काफ़ी पतला सा जो है ये फ़ोन आपको देखने को लगेगा और ये चीज़ काफ़ी खूबसूरत सी लगती है देखने में, लेकिन मज़ा तो आने वाला है इसके बैक पर और ये चीज़ काफ़ी कमाल की होने वाली है। दोस्तों जब आप इस पर हाथ फैलाएंगे तो आपको एक नेक्स्ट लेवल का यहाँ पर फील होगा, बहुत ज़्यादा एकदम चिकना रहता है। मैंने काफ़ी सारे फ़ोन अनबॉक्स किए हैं आज तक, लेकिन इतना जो है जो एक होता है स्मूथनेस होती है सरफेस में, वो मेरे को किसी फ़ोन में देखने को नहीं मिली है। लेकिन यहाँ पर जो इसका बैक सरफेस रहता है वो काफ़ी ज़्यादा जो है मेरे को पसंद आ रहा है इसका। और डिज़ाइन की अगर बात करते हैं तो ये भी काफ़ी डिसेंट सी होती है, ब्लैक कलर में बड़ा प्यारा सा लगता है। यहाँ पर आपको दो कलर देखने को मिल जाएंगे, डायमंड फ्लेयर और रोमन ब्लैक का। तो यहाँ पर मेरे पास ये ब्लैक कलर में होता है। और अगर आप कैमरा सेटअप को देखेंगे तो ये भी काफ़ी यूनिक स्टाइल का होता है। दोस्तों यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि प्राइमरी लेंसेज होते हैं। साथ में 2 मेगापिक्सल के आपको डेप्थ सेंसिंग और 2 मेगापिक्सल के आपको माइक्रो लेंसेज देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी कमाल की चीज़ ये रहती है। नीचे की तरफ आपको जो है vivo की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी, जो इसे खास बनाती है। दोस्तों यहाँ पर आपको फ्लैश भी दे रखा होता है, जो कि एकदम कैमरे के नीचे की तरफ रहता है और ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत सी लगती है देखने में। हालांकि यहाँ पर हल्का सा कैमरा बम्प बाहर निकला होता है, जो कि थोड़ा सा प्यारा सा लगता है देखने में। तो इसके बारे में मेरे को आप कमेंट करके बताइएगा कि भाई आपको इसका बैक कैसा लगा है। और ओवरऑल जब आप इस पर हाथ फिराएंगे तो आप, आपका मन होगा कि बस हाथ फिराते रहो। तो दोस्तों फिलहाल फ़ोन के अंदर चलते हैं, बात करते हैं, देखते हैं कि और यहाँ पर आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। तो डिस्प्ले तो काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस करती हुई मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही है। और दोस्तों यहाँ पर ब्राइटनेस को मैं थोड़ा सा कम करा लेता हूँ, जिससे कि आप इसे अच्छी तरीके से देख पाएँ। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पर एक बार इसके जो है अबाउट फ़ोन सेक्शन में और देखते हैं कि भाई यहाँ पर आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। तो अबाउट फ़ोन सेक्शन आपका ये रहता है, y73 आपका जो है मॉडल वगैरह की डिटेल दे रखी होती है। साथ में आपको फन टच ओएस देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन रहता है, जो कि vivo लवर्स हैं उनको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है। एंड्रॉइड वर्जन की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका एंड्रॉइड वर्जन 11 देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी कमाल की चीज़ ये आपकी होती है, जो कि आप पसंद करेंगे। यहाँ पर वेरिएंट यहाँ पर आठ एक सौ का रहेगा। और साथ ही अगर हम सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर और भी काफ़ी सारी डिटेल दे रखी है। यहाँ पर सिक्योरिटी पैचेस आपके अप्रैल के हिसाब से अपडेट देखने को मिल जाएंगे। प्रोसेसर यहाँ पर थोड़ा सा मायने रखने वाला है, हीलियो का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर दे रखा होता है और चूंकि रैम यहाँ पर काफ़ी पावरफुल हो जाती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं आप इसमें बेधड़क तरीके से गेमिंग भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर यूज़र रेटिंग जो नैनो रिव्यू वेबसाइट के हिसाब से होती है इस प्रोसेसर की, वो रहती है आपकी 43 की आउट ऑफ 100 और ये एक तरीके का सी ग्रेड प्रोसेसर वहाँ पर मार्क किया गया है। तो इसके बारे में आपको ज़्यादा डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर हम लोग चलते हैं, बात करते हैं कि भाई और यहाँ पर क्या क्या खास होने वाला है, तो बैटरी यहाँ पर आपको चार हज़ार एम एच की देखने को मिल जाएगी और 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के भी आपको ऑप्शन दे, दे रखे हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पर फील कर पा रहा हूँ वो है इसका लाइट वेट होना। तो एक बार इसका वेट चेक कर लेते हैं और यहाँ पर अगर हम देखते हैं 173 ग्राम के आसपास रहता है। चार हज़ार एम एच की बैटरी के साथ आता है ये 173 ग्राम के आसपास। और दोस्तों जब मैं इसे हाथ में ग्रिप कर रहा हूँ तब भी मेरे को एक काफ़ी लाइट वेट सा फील हो रहा है। तो कहीं ना कहीं मैं इस चीज़ पर कह सकता हूँ कि बहुत हैंडी फ़ोन है और यकीनन जब आप इस फ़ोन को पकड़ेंगे तो आपका कहीं ना कहीं कवर लगाने का मन नहीं होगा, क्योंकि ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा जो है एकदम प्रीमियम लुक के साथ आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर अब चलना होगा एक बार इसके कैमरे के बारे में देखते हैं कि भाई कैमरे में आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर इसको फोर इस टू थ्री पर ले आते हैं पहले और यहाँ पर चेक करते हैं इसकी क्वालिटी को। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सामने की तरफ एक इसी का बॉक्स रखा हुआ है और एक छोटा सा फ्लावर पॉट टाइप का रखा हुआ है, तो इसी पर फोकस करा लेते हैं और एक नॉर्मल फोटो को क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप इस फोटो को देखेंगे तो काफ़ी खूबसूरत सी लगने वाली है और अगर यहाँ पर आप नज़र डालेंगे कलर्स पर तो काफ़ी ओरिजिनल से यहाँ पर आपके रहते हैं। अ, दोस्तों हालांकि थोड़ा सा अगर हम देखेंगे यहाँ पर कलर हल्का सा इन्हेंस हो रहे हैं, इसके पीछे की वजह ये होती है कि vivo यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको वो कलर्स देता है जो कि आपको प्यारे लगे। तो यहाँ पर कलर्स तो आपको काफ़ी प्यारे लगेंगे, हालांकि ओरिजिनलिटी भी है, ऐसा नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इमेज काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो रही है, जिसके बारे में आप मेरे को कमेंट करके बताइए कि क्या आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है या नहीं। दोस्तों यहाँ पर आपको सेटिंग में forty, uh, six, sorry, uh, sixty four megapixel का एक अलग से ऑप्शन दे रखा होता है और जब दे ही रखा होता है तो इसे चेक करना भी जो है मांगता है। तो यहाँ पर मैंने कर लिया है यहाँ पर 64 मेगापिक्सल से क्लिक और यहाँ पर आपको जो है पिक्सल फाड़ के जो है जूमिंग क्वालिटी देखने को मिल रही है। बाकी कलर्स, अ, ठीक आपके वैसे ही रह रहे हैं जैसा कि पहले आपको, आपको देखने को मिले थे, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल आपकी जूमिंग क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाती है। तो 64 मेगापिक्सल का जो है ये सेंसर आपको काफ़ी नेक्स्ट लेवल की क्वालिटी अवेलेबल करा रहा है। तो अगेन मेरे को कमेंट करके बताइएगा। यहाँ पर अभी आप देखेंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल आगे जाकर, लेकिन उससे पहले एक बार सेल्फी की भी बात कर लेते हैं कि भाई सेल्फी में आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है। और, और काफ़ी कमाल की सी क्वालिटी यहाँ पर देखने को, अ, लग रही है मेरे को। तो यहाँ पर मैं, अ, नॉर्मल मोड पर पहले फ़ोटो को लेता हूँ, पोर्ट्रेट मोड पर हो गया था। तो अगेन यहाँ पर कमाल क्वालिटी है और मैं यहाँ पर एक चीज़ मेंशन करना चाहूँगा कि बैक कैमरे से ज़्यादा मज़ा तो मेरे को इसको सेल्फी कैमरा में आ रहा है। एकदम नेक्स्ट लेवल की चीज़ आपको देखने को मिल रही है। अगर आप जूम कराएंगे तो आपको एक एक डिटेल बहुत बारीकी से नज़र आएगी। गर्मी का मौसम है भाई, माथे पर है पसीना, तो आप उस जो है पसीने की बूंद तक को यहाँ पर जो है मॉनिटर कर पा रहे होंगे। तो क्वालिटी तो यहाँ पर काफ़ी कमाल की है और कलर हालांकि यहाँ पर इन्हेंस हो रहे हैं, जिससे कि आप यहाँ पर अच्छी तरीके से मॉनिटर कर पाएंगे। साथ में एक पोर्ट्रेट मोड पर और फोटो हुई थी जहाँ पर आप देखेंगे बैकग्राउंड को ब्लर होता हुआ, बाकी क्वालिटी लगभग लगभग सेम रहती है। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे इसके कुछ पिक्चर सैंपल्स देख रहे होंगे और आप मेरे को कमेंट करके बताइए कि भाई आपको क्वालिटी इसकी कैसी लगी है।
आगे जाकर हम इसके वीडियो सैंपल्स को भी ऑब्जर्व करेंगे, जहां पर फाइनल बात करेंगे कि इसका कैमरा कैसा रहता है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं जाकर एक बार कि भाई यहाँ पर आपकी जो है फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक कहाँ पर स्टैंड करते हैं। तो फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पर काफ़ी फास्ट होने वाला है, इन डिस्प्ले है, इसके बावजूद भी परफॉर्मेंस काफ़ी फास्ट है, आपको कोई भी खास यहाँ पर डिले देखने को नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है। इसके बाद अगर हम फेस अनलॉक की बात करते हैं तो ये चीज़ आपकी काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी, काफ़ी फास्ट रहती है। हालांकि यहाँ पर राइज टू वेक अभी बंद है और लेकिन यहाँ पर अगर हम ओवरऑल अगर इसे जैसे ही बटन दबाते हैं तो फ़ौरन आपका फेस लॉक ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि भाई आपको ये ओवरऑल फ़ोन कैसा लगा है। और अभी फिलहाल हम लोग जाते हैं इसके कुछ वीडियो सैम्पल्स देखते हैं और फाइनल बात करते हैं जाकर कि ये फ़ोन कैसा रहेगा आपके लिए।
तो दोस्तों यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रही है इसके बैक कैमरा से और अगर आप देखेंगे ओवरऑल इसकी क्वालिटी को तो काफ़ी ठीक ठाक मेरे को समझ में आ रही है। कलर्स वगैरह काफ़ी शार्प रहते हैं और वीडियो में काफ़ी बेहतरीन टाइप के जो है कलर्स देखने को मिल जाएंगे आपको। ओवरऑल अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि परफॉर्मेंस कैसी है तो ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी। बाकी शार्पनेस वगैरह में भी काफ़ी अच्छा मेंटेन कर रहा है। और आप मेरे को कमेंट करके बताओ कि भाई आपको इसकी फुटेज कैसी लग रही है, कलर्स कैसे लग रहे हैं। खासतौर पर आप कलर्स पर कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं जैसा कि देख पा रहा हूँ कि कलर्स काफ़ी ज़्यादा ये इन्हेंस कर रहा है। तो आपके कमेंट्स का मेरे को वेट रहेगा। तो दोस्तों 16 मेगापिक्सल का भाई सेल्फी कैमरा है और ऐसे में अगर हम बात करते हैं इसकी क्वालिटी की तो बड़ी ही लाजवाब देखने को मिल रही है। हालांकि कहीं ना कहीं कलर्स में आपको थोड़ा सा इनहेंस देखने को मिल सकता है, जो कि वाकई अच्छा लग रहा है। यहाँ पर फेस की ओरिजिनलिटी बरकरार रखी गई है। आ, जैसा कि मैं हल्का फुल्का वॉक कर रहा हूँ तो शेक आपको देखने को मिल रहा होगा और धूप और छाँव का भी कॉम्बिनेशन लगातार है। अभी मैं छाँव में हूँ तो यहाँ पर आप कलर देख सकते हैं और अभी मैं ये लीजिए धूप में आ गया तो यहाँ पर कलर्स अलग ही एक, एक तरीके से आपको दिखाई देंगे। तो ये चीज़ आपको देखने को मिल जाती है छत की फुटेज में, क्योंकि आपको दोनों ही कलर यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे कि भाई दोनों ही सिचुएशन में इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। लेकिन आउटडोर में लाजवाब परफॉर्मेंस दे रहा है मेरे हिसाब से। तो कमेंट करो और बताओ कि भाई आपको इसका सेल्फी कैमरा कैसा लगा है।
तो दोस्तों अभी आपने देखे होंगे इसके भाई कुछ पिक्चर सैंपल्स और वीडियो सैंपल्स वगैरह, और फाइनली आप किस नतीजे पर पहुंचे हैं ये तो आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे ही, लेकिन मैं किस नतीजे पर पहुंचा हूं ये मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों कैमरा की बात करी जाए तो यहाँ पर मेरे को एक प्रोफेशनल क्वालिटी का कैमरा देखने को मिला है। जैसे कि अगर हम बात करें कि अगर आप इसका इस्तेमाल यूट्यूब पर वीडियोज़ बनाने के लिए करना चाहते हैं या फिर बहुत सारे प्लेटफॉर्म है जहाँ पर वीडियोज़ आजकल बना रहे हैं लोग, उन पर यूज़ करना चाहते हैं तो काफ़ी बेहतर रहेगा। एक चीज़ कहीं ना कहीं मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है, वो रही है इसके सेल्फी कैमरा में कि शार्पनेस आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिली है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप रील वगैरह बनाते हैं, शॉर्ट्स वगैरह बनाते हैं तो काफ़ी बेहतर रहेगा ये आपके लिए। तो कैमरा के मामले में तो मैं कहूँगा कि भाई हाईली रिकमेंडेड है, आप इसे चाहो तो ख़रीदो ही ख़रीदो। मतलब अगर आप चाहते हो vivo के फ़ैन हो तो आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। इसके बाद एक चीज़ मेरे को काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है, वो रहता है भाई इसका बैक, यानी कि कहीं ना कहीं जब आप इसे टच करेंगे तो मतलब आपका हाथ एकदम फिसलता हुआ चला जाएगा, बहुत ज़्यादा चिकना रहता है।
लाइक ऐसा होता है जैसे कि अगर कभी आप चिकने हाथ होते हैं तो ऑयल वगैरह लगा होता है और आप कोई फ़ोन छू लो, उसके बाद जो चिकनाहट होती है वैसे ही आपको यहाँ पर नॉर्मली देखने को मिली है। और आप कहीं ना कहीं यकीनन ऐसा ऐसा होगा आपके साथ कि आप इसमें कवर लगाना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपको लगाना चाहिए, नहीं तो आपका फ़ोन हाई रिस्क पर आ जाता है। तो कवर तो आपको लगाना ही पड़ेगा, फ़ोन के अंदर भी मिल जाता है, लेकिन जो इसका बॉडी का जो थिकनेस है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन तरीके से ग्रिप करेगी, जिसकी वजह से आपका मन नहीं होगा कि आप इसमें कोई कवर या फिर किसी भी तरीके की चीज़ लगाएं। तो काफ़ी बेहतरीन रहता है। जब आप इस तरीके से बात करेंगे तो एक रॉयल लुक जो होता है वो फ़ोन का आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। तो लुक के मामले में ये फ़ोन लाजवाब रहता है। साथ ही चार हज़ार एम एच की बैटरी है, जो कि थोड़ा सा पॉइंट रहेगा जहां पर थोड़े से इंप्रूवमेंट हो सकते थे, लेकिन बैटरी कम होने की वजह से यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको जो है काफ़ी मतलब एक तरीके से लाइट वेट फ़ोन देखने को मिल गया है कि जब आप इसे ग्रिप करेंगे, यूज़ करेंगे तो आपको बल्कि सा फील नहीं होगा कि मतलब नॉर्मल भी अगर आप इस तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो काफ़ी लाइट वेट रहेगा, आप सिंगल हैंड इसे ऑपरेट कर सकते हो। क्योंकि जो इसका साइज़ रहता है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहता है, क्योंकि मेरे हाथ भी छोटे हैं, इसके बावजूद भी मैं इसे अच्छी तरीके से ग्रिप कर पा रहा हूँ। तो ये चीज़ मेरे को इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी है। तो बाकी आप मेरे को बताओ, आपने सारी चीज़ें देख ली होंगी, कैमरा और बैटरी, डिस्प्ले, सारी चीज़ें पर आपने गौर किया होगा। तो फाइनली आपको क्या लगा कि ये फ़ोन कैसा रहता है? तो आपके कमेंट्स का मेरे को वेट रहेगा। मैं कोशिश करता हूँ कि आपके कमेंट्स का रिप्लाई करने की, एटलीस्ट दिन में एक बार कमेंट जरूर से रीड करता हूँ। तो इसीलिए आपका कोई भी डाउट है अगर इस फ़ोन के बारे में, प्राइस के बारे में, तो आप मुझसे बेझिझक पूछ सकते हैं। साथ ही अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करिएगा और मेरा फेसबुक पेज भी लाइक करिएगा, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। तो वहाँ पर भी मैं आपको इस तरीके की वीडियोस लाकर देता रहूँगा, तो आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको कुछ ज़बरदस्त वीडियोस के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।